तो हाई दोस्तों, Motorola के तरफ से एक नया फोन हमें देखने को मिलने वाला है, 10 मार्च को, जी हाँ, Motorola के तरफ से एक नया फोन, जिसका नाम की बात को तो Motorola Moto G73 देखने को मिलने वाला है, इसका लेंडिंग पेज फिलिप काट पर आ गया है और आप सभी को भी पता चली गया हु में हर एक डीटेल बताऊंगा लोंच से पहले, क्या के आपको फीचर देखने को मिलता है, किस प्राइज में आपको देखने को मिलता है, और क्या जिस प्राइज के साथ ये पून आने वाला है, उस प्राइज के साथ से क्या ये अच्छा पून हो सकता है, हर डीटेल से बा बात कर लेते हैं Motor का Moto G 73 के बारे में इस साल McMhouses दिया में अ nada के चिल्द गया उसका फोन आता गया तो फिरसे 10 मार्च को उसका लगा êtes इंडिया में लोंच होने को रला है इसका प्राइस और राने रहने वाला है हाई ही है यानि कि Midge Range बोल सकते हैं यानि कि 15, 16,000 में राने वाला नहीं है तो इस हिसाब से भात करें कुछ पलोग निकाले सकते हैं तो चलिए बात करते हैं look design से look design यो आपको इस phone में देखने को मिलता है वो मिलता है plastic back से जी हां आपको यहाँ पर plastic back मिले वाला है और आपको dual camera देखने को मिलता है look design के बात को तो वही motorola का जिस तरह से फोन आता है design उस तरह से मिलने वाला है यानि पीछे में आपको m-shape का logo देखने को मिलेगा और design लमसम motorola का ही जैसा मिलने वाला है तो डिजान में कुछ नया आपको देखने को नहीं मिलने वाला है, दो केमरा देखने को मिलना वाला है, तो ज़्यादा कुछ डिफ्रेंस आपको देखने को नहीं मिलेगा, अब डिस्प्ले की बात करते हैं, तो यहां पर थोड़ा 20,000 के साथ से लगता नहीं कि डिस्प्ले म 1000 में भी एमुलेड डिस्प्ले कम सकम देखने को मिल जाते हैं जैसा कि आप बीवो का कोई भी फोन उठा ले या फिर बोलो तो एक्स सीरीज में जो आता है वहां पर आपको एमुलेड पेनल मिलता है 12-13 अपोको का भी उठा सकते फोन उसमें भी आपको एमुलेड पैनल कम सक देखने को मिल जाता है लेकिन यहां पर 20,000 देखे आपको सिरिफ IPS पेनल मिल रहा है तो यहां पर थोड़ा इस फोन के लिए डाउंगेट बन जाता है और रिजन बन जाता है नहीं खरिदने के लिए अगर आप सभी को एक बढ़ियावला डिस्प्ले चाहिए तो आप इस इस फोन में आपको देखने को नहीं मिलता है इस पॉन में और यहां पर 120 पर अपर बिजाएगा दिस्प्ले में थोड़ा यहां पर द्वेड हमें देखने को मिल जाता है तो यहां पर चिपसेट की बात करतों चिपसेट आपको यहां पर एक नया वाला देखने को मिल जाता है Mediatek Dimensity 930 जो कि around आपको इस फोर में पहला बार मिलने वाला या फिर बोलू तो India का फ़र्ष्ट चिपसेट होने वाला Mediatek Dimensity 930 अब इस चिपसेट के बारे में बात करतू क्या एक आई लेबल का चिपसेट देखने को मिल जाता है नहीं यह एक मिड रेंज का चिपसेट देखने को मिलता है अगर इससे हम मुकावला करा या फिर कंपेर करा किस तरह का परफरमस हमें देखने को मिलता है तो आप सब याद होगा या फिर पता होगा Qualcomm Snapdragon 695 जो कि ज्यादा तर में यह चिपसेट देखने को मिलता है 12, 13, 14,000 में भी देखने को मिल जाता है वही चिपसेट के मुकावला यह Mediatek Dimensity 930 यानि कि कोई भी बड़ा चिपसेट देखने को नहीं मिलता है नोर्मल देखने को मिल जाता है तो तो चिपसेट की बात करो तो 4,34,000 के आसपास देखन मिलता है तो अराउंड इस हिसाफ से एवरेज आपको चिपसेट देखने को मिल जाता है अधा हाई लेबल का आपको चिपसेट देखने को नहीं मिल सकता है ठीक है तो चिपसेट जो नॉर्मल देखने को मिल जाता है आप डेली लाइप टास्क यूज करे या पर गेमिंग क तक कर देखा एगा में तब कोई लेटः का भी जादा दिखाया जा रहा है लेकिन अब आने केबाद ही पता चलेगा किस तरह का किम्हंग देखने को मेलता है यहां पर आपको मेगापिक्सल की बात को तो 50 मेगापिक्सल का आपको एक theo का देखने को मिलता है तो यहां पर अगर मैं इसकी वीडियो रिक्वार्डिंग की बात करो तो हो सकता है आप सब्सक्राइब को टेनेटी पी 60fps या भी 30fps तक ही देखने को मिले 4K देखने को नहीं मिले क्योंकि इसी का रेंज में आता है कनेज है कोलZe को सब्सक्राइब देखने को नहीं मिलता है तो वो सकता है यहाप dif करentin देखनेको की देखने की चिपसेट देखनेों मिल रहा है ऊतना एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं इस फोन का camera आप 5000mH का battery आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है और उसी को charge करने के लिए आपको 30W का एक charger देखने को मिल जाता है तो यहाँ पर थोड़ा कुछ चेंज किया गया है charger में यहाँ पर आपको USB वाला देखने को तो इस ठीकर में और फॉन की बात करो ही कुछ 20 में कमी याट ही पर इस सब्सक्ट के बात कर तो सब्क्राइब कर सकते हैं सब्सक्राइब कर सकते हैं